हे हेलो वेलकम दोस्तों, स्वागत करता हूँ फिर से आप सबको आपके अपने इस चैनल में। तो गाइस इस वीडियो के अंदर हम डिटेल्स में डिस्कस करेंगे बिटकॉइन के बारे में, साथ ही में हम अपने डिटेल्स में बात करेंगे कुछ ऐसे ऑल्ट कॉइन्स के बारे में और यहाँ पर डिटेल्स में डिस्कस करेंगे कि एक्जैक्टली बिटकॉइन एंड बाकी ऑल्ट्स के प्राइस के अंदर क्या मूवमेंट हमें आने वाले टाइम में देखने को मिल सकता है और अब इस टाइम पे क्या बिटकॉइन के प्राइस के अंदर हमें अपवर्ड मूवमेंट देखने को मिलेगा या फिर हमें बिटकॉइन के प्राइस के अंदर एक अच्छा सा डाउनफॉल देखने को मिलेगा। तो ये सब चीज़ों के ऊपर पूरा डिटेल्स में अगर आपको जानना है तो फिर आप वीडियो को बिना स्किप के पूरा एंड तक जरूर से देख सकते हो। बाकी अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हो, आई होप कि आपने ऑलरेडी चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया होगा और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करना चाहते हो तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल दिया, वहां से जाकर आप जरूर से ज्वाइन भी कर सकते हो। अब इस टाइम पे अगर आप बिटकॉइन के प्राइस को देखोगे, जैसे कि बिटकॉइन के प्राइस के ऊपर मैं डिटेल्स में डिस्कस करने नहीं जाऊंगा, ऑलरेडी हमने यहाँ पर बहुत बार डिस्कस भी करके रखा हुआ है। मैं जस्ट आपको एक ही चीज़ यहाँ पर रिमाइंड करवाना चाहूँगा कि सबसे पहले तो बिटकॉइन के लिए यहाँ पर ये जो जोन होगा, इस जोन के आसपास हमें बिटकॉइन के प्राइस के लिए एक रेजिस्टेंस देखने को मिलेगा जो कि होगा 19,300 के आसपास, ठीक है। तो 19,300 के आसपास जो जोन है, इसी जोन के आसपास हमें मल्टीपल टाइम्स बिटकॉइन के प्राइस के लिए रेजिस्टेंस देखने को मिला। तो अब इस टाइम पे पॉसिबिलिटीज बहुत ज़्यादा है कि प्राइस यहाँ तक फिर से हमें रेजिस्टेंस यहाँ से देखने को मिले और उसके बाद हमें बिटकॉइन के प्राइस इसी जोन के आसपास देखने को मिले जो कि है 19,143 के आसपास, ठीक है। तो अगर बिटकॉइन 19,143 के आसपास यहाँ पर टू बी प्रिसाइज अगर यहाँ पर आप एग्जैक्टली देखोगे तो 19,130 एंड 43 के बीच में ही जो जोन है, इसी जोन के आसपास बिटकॉइन के प्राइस के लिए हमें मल्टीपल टाइम से सपोर्ट देखने को मिला है, ठीक है। तो यहाँ पर इसी जोन के आसपास अगर बिटकॉइन यहाँ पर अपना सपोर्ट सस्टेन नहीं कर पाता है किसी भी कारण, यहाँ पर अगर कोई भी निगेटिव न्यूज़ निकल के आ जाती है तो यहाँ से हमें प्राइस के अंदर थोड़ा ड्रॉप डाउन देखने को मिल सकता है। लाइक प्राइस जो हमें यहाँ पर 19,046 एंड आफ्टर दैट हमें प्राइस जो है 18,920 के आसपास भी देखने को मिल सकता है। अगर आपको बिटकॉइन के प्राइस इन जोन्स के इन बिटवीन आपको देखने को मिले लाइक 18,900 या फिर अगर आपको प्राइस 18,800 के आसपास देखने को मिले तो आप जो है यहाँ पर बिटकॉइन के प्राइस के अंदर लॉन्ग पोजीशन अपना ओपन करने का सोच रहे हो तो आप लॉन्ग पोजीशन को ओपन कर सकते हो, ठीक है। तो 18,800 से लेकर यहाँ पर ये जो जोन है 18,700 एंड 600 के आसपास, इन जोन्स के आसपास जब भी हमें बिटकॉइन के प्राइस देखने को मिला तब यहाँ से हमें प्राइस के अंदर एक अच्छा सा बाउंस बैक भी देखने को मिला। लाइक यहाँ पर अगर आप देखोगे तो बिटकॉइन के प्राइस हमें 18,400 के आसपास देखने को मिला, लेकिन तुरंत यहाँ से जो है हमें प्राइस के अंदर एक अच्छा सा मूवमेंट भी देखने को मिला था। तो सिमिलर काइंड ऑफ मूवमेंट अगर यहाँ पर इन जोन्स के आसपास अगर आपको बीटीसी का प्राइस देखने को मिले तो इन जोन्स के अकॉर्डिंग जो है आप अपना लॉन्ग पोजीशन को भी ओपन कर सकते हो, ठीक है। बाकी मैं जो भी आपको बता रहा हूँ वो मेरे पर्सनल ओपिनियन एंड रिसर्च है, कोई भी फाइनेंशियल मैं आपको एडवाइस नहीं दे रहा हूँ। बाकी जो भी अगर आप करना चाहोगे वो आप अपने एंड से जरूर से रिसर्च कर लेना, खुद के एंड से भी देख लेना कि एक्जैक्टली आपको कौन सी पॉइंट के ऊपर एंट्री लेनी है, कौन से पॉइंट के ऊपर आपको एग्जिट लेनी है, ठीक है। आई गेस आपको यहाँ पर बिटकॉइन के बारे में समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर डिटेल्स में बात करते हैं BNB कॉइन के बारे में। लाइक अगर आप देखोगे तो बिटकॉइन के प्राइस के अंदर जो भी हमें डाउनफॉल देखने को मिला या फिर as compare to other alts, बाकी ऑल्ट्स को भी अगर आप देखोगे तो हर एक ऑल्ट के प्राइस के अंदर हमें एक अच्छा सा ड्रॉप डाउन देखने को मिला। बट यहाँ पर अगर BNB को देखोगे तो BNB के प्राइस यहाँ पर मैं कुछ दिन पहले की अगर यहाँ पर एक एग्जांपल लो तो जब बिटकॉइन के प्राइस के अंदर हमें थोड़ा डाउनफॉल देखने को मिला था, लाइक BNB के प्राइस हमें टू के आसपास देखने को मिला था और यहाँ से प्राइस के अंदर हमें एक अच्छा खासा ड्रॉप डाउन देखने को मिला। लाइक प्राइस जो हमें यहाँ पर समवेयर अराउंड 266 यूएस डॉलर के आसपास देखने को मिला था। तो उसके बाद से अगर आप देखोगे तो जब भी बिटकॉइन के प्राइस के अंदर हमें डाउनफॉल देखने को मिल रहा है, लेकिन बीएनबी के अंदर हमें उतना डाउनफॉल नहीं देखने को मिल रहा है एज कंपेयर टू अर्लियर। जब बिटकॉइन के प्राइस के अंदर हमें डाउनफॉल देखने को मिलता था तब हमें बीएनबी के प्राइस के अंदर एक अच्छा खासा डाउनफॉल भी देखने को मिलता था। तो अभी इस टाइम पे बीएनबी के प्राइस के लिए 284 के आसपास जो रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल रहा था, यहाँ पर अगर आप देखोगे 284 के आसपास, यहाँ पर इस जोन के आसपास, यहाँ पर अगर आप देखोगे ना तो इसी जोन से हमें मल्टीपल टाइम्स बीएनबी के प्राइस के लिए रेजिस्टेंस से देखने को मिला। बट अब इस टाइम पे देखोगे तो यहाँ पर ये जो मेजर रेजिस्टेंस जोन था, इस रेजिस्टेंस जोन को यहाँ पर सस्टेन कर लिया और अब इस टाइम पे यहाँ पर बीएनबी के प्राइस हमें इसी जोन के आसपास एज ए सपोर्ट देखने को मिल रहा है। अगर बिटकॉइन के प्राइस के अंदर बहुत बड़ा भी क्रैश हमें देखने को मिलता है तो इन दैट केस हमें बीएनबी के प्राइस ज़्यादा से ज़्यादा इसी जोन के आसपास देखने को मिल सकता है, या फिर प्राइस जो हमें यहाँ पर 283 के आसपास देखने को मिल सकता है। अब इस टाइम पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर इस टाइम पे बीएनबी के अंदर बाइंग का प्रेशर जो हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है, जिसके कारण यहाँ पर हर एक ओल्ड के अंदर हमें डाउनफॉल देखने को मिला, बट बीएनबी के अंदर हमें उतना डाउनफॉल देखने को नहीं मिला है, ठीक है। तो बाकी यहाँ पर अगर आप बीएनबी के अंदर लॉन्ग टर्म के लिए एंट्री लेने का सोच रहे हो तो मेरे हिसाब से बीएनबी हो या फिर इथेरियम हो, ये सब कॉइन्स के अंदर अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हो तो आपको थोड़ा वेट जरूर से करनी है। प्राइस यहाँ पर इसी जोन के आसपास प्राइस ने अपना सपोर्ट सस्टेन किया है। इट डजंट मीन कि प्राइस हमेशा इसी जोन के आसपास रहेगा। कुछ टाइम के बाद ये जो जोन है, ये इस जोन से भी हमें यहाँ पर प्राइस के अंदर एक अच्छा सा ब्रेकडाउन देखने को मिलेगा एंड प्राइस के अंदर हमें डाउनफॉल भी देखने को मिलेगा। तो इसके लिए अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाह रहे हो तो मेरे हिसाब से 260 250 के आसपास जो जोन्स होंगे उन जोन्स के आसपास आप बीएनबी को जरूर से परचेस करके भी रख सकते हो, ठीक है। आई गेस आपको यहाँ पर बीएनबी के बारे में समझ में आ गया होगा कि एक्जैक्टली बीएनबी के प्राइस के अंदर इन कमिंग डेज हमें क्या मूवमेंट देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो चलिए पर हम डिटेल्स में डिस्कस कर लेते हैं लाइट कॉइन के बारे में। तो लाइट कॉइन के प्राइस को भी अगर आप देखोगे तो हर एक ऑल्ट के प्राइस के अंदर हमें थोड़ा मूवमेंट भी देखने को मिला। लाइक अब इस टाइम पे देखोगे तो मार्केट काइंड ऑफ एक साइडवेज कंडीशन के अंदर मूव कर रहा है। बिटकॉइन यहाँ पर एक ही रेंज के ही बीच में ही हमें बिटकॉइन के प्राइस के अंदर मूवमेंट देखने को मिल रहा है। लाइक ये जो रेंज है 19,300 के आसपास और यहाँ से इसी जोन के आसपास भी हमें प्राइस के अंदर मूवमेंट देखने को मिला है। तो ये जो रेंज मूवमेंट है, इस मूवमेंट के कारण हमें बाकी ऑल्ट्स के प्राइस के अंदर भी similar kind of range movement देखने को मिल रहा है। लाइक यहाँ पर एलटीसी कॉइन के अंदर मैं अगर आपको बताऊँ तो टू 52.97 के आसपास ये जो जोन है, इसी जोन के आसपास ऑलरेडी हमें मल्टीपल टाइम्स जो है एलटीसी के प्राइस देखने को मिला and in that particular zone यहाँ से हमें जो है प्राइस के अंदर मल्टीपल टाइम्स भी रेजिस्टेंस देखने को मिला है। तो अब इस टाइम पे क्या एलटीसी के प्राइस के अंदर हमें फिर से ड्रॉप डाउन देखने को मिल सकता है या नहीं, तो मेरे हिसाब से एलटीसी के प्राइस हमें फिर से यहाँ पर नीचे देखने को मिल सकता है। लाइक प्राइस जो हमें यहाँ पर 52.23 के आसपास देखने को मिल सकता है। आफ्टर दैट हमें प्राइस जो है इन जोन्स के आसपास भी देखने को मिल सकता है, जो कि होगा 51.95 के आसपास, ठीक है। अगर आप अभी इस टाइम पे एलटीसी के अंदर एंट्री लेने का सोच रहे हो या फिर अगर आपने ऑलरेडी एंट्री ले लिया है तो मेरे हिसाब से राइट नाउ आपको थोड़ा वेट जरूर से कर लेनी है। बाकी लाइट कॉइन की अगर आप बात करोगे, जो भी पहले से यहाँ पर क्रिप्टो के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हो, जो भी पहले से हो, तो आपको पता होगा कि एलटीसी के प्राइस हमें समवेयर अराउंड हंड्रेड डॉलर टू हंड्रेड डॉलर के आसपास भी देखने को मिल रहा था। तो फंडामेंटली बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। बाकी अगर आप इथीरियम BNB इन कॉइन्स के साथ में ही कंपेयर कर सकते हो एलटीसी कॉइन को, तो बाकी अगर आप एलटीसी के अंदर एंट्री लेने का सोच रहे हो तो मेरे हिसाब से आपके लिए बेस्ट होगा कि आप इसको लॉन्ग रन के लिए अपने पास होल्ड करके रखो, ठीक है। One fifty dollar two hundred dollar के आसपास मैंने पर्सनली इस कॉइन को देखा हुआ है, ठीक है। तो अगर आप एंट्री लेने का सोच रहे हो तो फिर आप जरूर से ले सकते हो। अगर ऑल टाइम हाई की बात करोगे two ninety six US dollar के आसपास हमें एलटीसी के प्राइस ऑल टाइम हाई में भी देखने को मिला था। लाइक अब अगर अभी इस टाइम पे आप बाई करना चाहते हो तो कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करती है, आप अपने एंड से जरूर से देख लेना। मैं आपको यही बता सकता हूँ कि फंडामेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। जब भी बुल रैली स्टार्ट होगा तब आपको एलटीसी यानी कि लाइट कॉइन के प्राइस के अंदर भी एक अच्छा सा मूवमेंट इन कमिंग डेज देखने को मिल सकता है। तो इस वीडियो के लिए फिलहाल इतना। आशा करता हूँ वीडियो के अंदर आपको डिटेल्स में सब कुछ समझ में आ गया होगा। बाकी कोई भी डाउट और कंफ्यूजन होगा कमेंट सेक्शन के अंदर भी आप मुझे जरूर से बता सकते हो। मिलेंगे नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।